चलिए आप सभी का स्वागत है Edupath Acharya Classes के एजुकेशनल डिजिटल प्लेटफॉर्म पे। मैं आपका अपना रवि आचार्य आप सभी का welcome करता हूँ। ग्रेड सेकंड का फ़र्स्ट पेपर आज शुरू हो चुका है। ग्रेड सेकंड के सभी एग्जामिनेशंस बिल्कुल स्टार्ट हो चुके हैं और आज हमारा ग्रेड सेकंड का फ़र्स्ट पेपर पहला पेपर था और सेकंड पारी सोशल साइंस की होगी, वो बिल्कुल तैयार है। आज इसके एनालिसिस को देखेंगे एक बार जल्दी से, जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी। बिल्कुल शाबाश बेटा, एक एक करके सारे के सारे क्वेश्चन हम डील कर रहे हैं फटाफट तरीके से। आपके सही आंसर आप भी सेंड करें जल्दी से और एक बार वीडियो को फटाफट फटाफट आप क्या करें शेयर कर दे ताकि बढ़िया रहे। ठीक है, बहुत बढ़िया, शाबाश बेटा, शाबाश, बहुत बढ़िया बात। ठीक है, यहाँ से तो स्टार्ट कर देते हैं यहाँ से। और ये पहला क्वेश्चन आप लोगों के लिए आता है सीधा यहाँ से, बाईपास सर्जरी होता हुआ। देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है, जल्दी से देख लीजिए एक बार थोड़ा सा अपना। चलिए बेटा, चलिए चलिए, बहुत बढ़िया बात है, वेट नहीं हो रहा तो ये लीजिए यहाँ से, एक सेकंड थोड़ा सा आप रुक जाए। चलिए चलिए सर एक बार कमेंट दिखा दीजिए पहले। चलिए साहब, पहले का राइट आंसर क्या होगा यहाँ से बताएँ। तो ये क्वेश्चन है पहला आप लोगों के लिए यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है, यहाँ आराम से धीरे धीरे चले बेटा ना, क्योंकि यहाँ पर मामला गड़बड़ है, पेन कौन सा क्या चलेगा देखना है। यहाँ लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है, मुंशी त्रिलोक चंद माथुर का संबंध निम्नलिखित में से किस प्रजामंडल से है? जैसे बीकानेर प्रजामंडल, करौली प्रजामंडल, प्रजामंडल, जयपुर प्रजामंडल और मारवाड़ प्रजामंडल। तो सही आंसर क्या होगा? ये जो आपके पास मुंशी जी बिल्कुल शाबाश बताए ए जी सर आप, हाँ जी हाँ बिल्कुल। तो करेक्ट आंसर क्या होगा इसका? जो सही आंसर होगा वो होगा करौली प्रजामंडल। क्या होगा बेटा? करौली प्रजामंडल होगा। जिन जिन्होंने ये आंसर करा है उनका आंसर बिल्कुल सही है और आप भी अपने अपने आंसर बता दें कि आप लोगों के आंसर क्या है। ठीक है जी हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन यहां से देखिए, आपके साथ नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा हुआ है। एक सेकंड थोड़ा सा रुके, इसको हटा देते हैं, फिर हटाए सर ये इसको ये कैसे निकलेगा?
अच्छा अच्छा, ओके ओके ओके, ठीक है। सेकंड नंबर का क्वेश्चन आ रहा है, निम्नलिखित में से कौन से विकल्प का संबंध पोमचा से है? पोमचा को क्या माना गया है? वस्त्र माना गया है, संस्कार माना गया है, मिठाई माना गया है या आभूषण माना गया है? तो यहाँ से हम देखेंगे जो पोमचा है, पोमचा क्या है? एक वस्त्र माना गया है। और एक गाना भी तो चलता था भाई साहब, पीला पोमचा वाला सिस्टम, तो वही यहाँ से क्या माना गया है, इसे वस्त्र माना गया है। जिन बच्चों ने इसका वस्त्र आंसर किया है उनका बिल्कुल टकाटक आंसर है, और बाकी सब आ जाए भाई तुम्हारा भी तो कल एग्जाम है, तो ये सारी चीजें तुम्हें भी आनी चाहिए थी, ठीक है। बहुत बढ़िया बात है, शाबाश बेटा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ से देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ से कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ से, इसका भी टीम देख रही है बेटा, जरूर आपका आंसर बता दिया जाएगा सर, एक बार फटाफट से चेक कीजिए। इसके बाद यहाँ से देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के साथ आता है 89, बेटा इसका आंसर दीजिए। भारत के संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से किसमें यह उल्लेखित किया गया है कि किसी राज्य के राज्यपाल की पदावधि के दौरान उसकी गिरफ्तारी या कारावास के लिए किसी न्यायालय से कोई आदेशिका नहीं निकाली जाएगी? यहां से समझ में आ गया होगा क्वेश्चन। जी हाँ बिल्कुल, स्टार्ट से करवाओ ना, बिल्कुल स्टार्ट से ही करवा रहे हैं भाई ना, स्टार्ट से ही करवा रहे हैं, ठीक है, बहुत बढ़िया। भारत के संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेद में से 361 आर्टिकल का 2 एंड 361 आर्टिकल का 3 और 361 आर्टिकल का ए और 361 आर्टिकल का ए, जल्दी से यहां पर बताइए इसका आंसर आप लोगों ने क्या किया, तो जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी आंसर बताइए, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा और क्या नहीं होगा। शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया बात है, शाबाश, वाह भाई वाह, मजा आ गया। जल्दी बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा और क्या नहीं होगा, शाबाश। तो यहाँ से देखिए स्टार्ट से ही है भाई, ये अलग अलग कोड आ रहे हैं पेपर के, तो जिसका जो कोड जिसका पेपर के साथ है वो उसी का ही आ रहा है, ठीक है, वो उसी का ही आ रहा है। यहाँ पर बात समझ में आ गई होगी, ठीक। इसके बाद अब हम बात कर रहे हैं यहाँ पर भारत के संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से इसका आंसर किसी ने नहीं दिया है अभी तक। इसका आंसर बेटा तीन सौ इकसठ, थ्री सिक्स वन, क्या थ्री सिक्स वन यहाँ पे लिखा हुआ है और थ्री सिक्स वन का थ्री जो लिखा हुआ है ये करेक्ट आंसर है। बात समझ में आ गई होगी यहाँ तक कि मेरे ख्याल से आप लोगों से। बहुत बढ़िया बात है, शाबाश बेटा, शाबाश शाबाश। हाँ जी बिल्कुल पेपर पहुंच गया है हमारे पास, कोई टेंशन नहीं है, आ चुका है पहले से ही, है ना। चलो जी चलो आ जाओ। इसके बाद नेक्स्ट वन आज का पेपर है, हाँ जी बिल्कुल आ चुका है, आज का पेपर ही है। इसके बाद यहाँ से बी आंसर बिल्कुल सही है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं यहाँ पर, और ये क्वेश्चन क्या कह रहा है यहाँ पर देखना बेटा, ये क्वेश्चन कह रहा है थार महोत्सव का आयोजन निम्नलिखित में से किस स्थान पर किया जाता है? क्या थार महोत्सव का आयोजन निम्नलिखित में से किस स्थान पर किया जाता है? शाबाश, जल्दी से आंसर बताइए, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, है ना बेटा। तो यहां से करेक्ट आंसर क्या होगा, क्या जोधपुर होगा? थार यानी रेगिस्तान, रेगिस्तान बेटा कहां पर है जल्दी से बताइए, जोधपुर, बीकानेर, बाड़मेर या जैसलमेर? जल्दी बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा।
चलो जी चलो, बाड़मेर सबसे ज्यादा, जी बिल्कुल। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा अपना बाड़मेर। शाबाश। अरे भाई पेपर आ गया भाई, इतने मत करो ना जी ना, बिल्कुल। तो करेक्ट आंसर क्या हो गया बेटा इसका? इसका राइट आंसर होगा सी, बाड़मेर जिसे कहते हैं। क्या? बाड़मेर जिसे कहते हैं, जी हाँ। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यहां से देखिए, ये है भाई साहब, यहां पर आ जाइए। करवा चौथ मनाई जाती है भाद्रपद कृष्ण चतुर्थी को, कार्तिक कृष्ण चतुर्थी को, कार्तिक शुक्ल चतुर्थी को या श्रावण कृष्ण चतुर्थी को। जल्दी से बता भाई, करवा चौथ का व्रत कब करती है महिलाएं या फिर करवा चौथ कब मनाई जाती है? फटाफट फटाफट आंसर बताइए, जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी करेक्ट आंसर दीजिए। तो यहां पर आंसर आएगा क क बेटा करवा चौथ। यहां शांति से देखिए क्या लिखा हुआ आया था, करवा चौथ, तो क इसमें भी आ गया। इसके बाद क के साथ देखो कार्तिक और कृष्ण, क क इसमें भी आ गया, तो करवा क क कार्तिक कृष्ण। करेक्ट आंसर क्या होगा बेटा इक्यानवे का? सी। कुछ लोग इक्यानवे का सी बता रहे हैं और कुछ लोग इक्यानवे का क्या बता रहे हैं बेटा, बी बता रहे हैं। बिल्कुल सही है, कुछ भी बता रहे हैं और कुछ सी बता रहे हैं। तो जल्दी से एक बार बताएं कि करेक्ट आंसर क्या होगा और क्या नहीं होगा। सही है एकदम टकाटक। देखो बेटा करवा कर कार्तिक और कृष्ण तीनों में क्या आ रहा है, क क आ रहा है भाई साहब, क्या तीनों के अंदर क और क आ रहा है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अगर हम चलना चाहे तो क्वेश्चन नंबर 86 बेटा, यहां से 86 का क्या आंसर है ध्यान से देखिए, मुंशी त्रिलोक चंद माथुर। ये क्वेश्चन तो शायद रिपीट हुआ है, तो एग्जाम में भी दो बार आएगी ये क्वेश्चन। हम्म, चलिए, तो ये मुगल शासक हो गया 79। ओके ओके ओके, ये 79। चलिए यहां पर देखिए, जयपुर के कौन से शासक स्वयं संगीताचार्य थे? जयपुर के कौन से शासक थे जो स्वयं संगीताचार्य थे? जल्दी से बताएं इसका करेक्ट आंसर क्या होगा और क्या नहीं होगा, जल्दी बताएं भाई। चलो साहब, तो यहां लिखा हुआ है जयपुर के कौन से शासक स्वयं संगीताचार्य थे? प्रताप सिंह थे या फिर सवाई सिंह थे या फिर माधो सिंह थे या फिर मान सिंह थे? तो जयपुर के कौन से शासक है जो संगीताचार्य थे? प्रताप सिंह। जी हाँ बिल्कुल, जयपुर के प्रताप सिंह थे जो संगीताचार्य थे। यहां पर यह आंसर अपने पास आया है ऑप्शन नंबर ए। जी बिल्कुल, शाबाश बेटा। सोनू जाट का आंसर आया ए, स्वीटी जैन का आंसर आया है, मतलब तैयारी टकाटक चल रही है। इसके बाद यहां से देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहां पर आया आपके पास, ये आ गया, गीदड़ नृत्य होता है, गीदड़ नृत्य कहां पर किया जाता है? शेखावाटी में किया जाता है, ढूंढाड़ क्षेत्र में किया जाता है, वागड़ क्षेत्र में किया जाता है या फिर मेवाड़ क्षेत्र में किया जाता है?
गीदड़ नृत्य कहां पर किया जाता है, एक बार जल्दी से बताएं। गीदड़ नृत्य नृत्य ढूंढाड़ क्षेत्र में भाई साहब, टोंक जयपुर नहीं किया जाता। शेखावाटी सीकर झुंझुनू बिल्कुल सही आंसर है। यहां पर जिन्होंने मीनाक्षी स्वामी ने, सूरजमल राणा ने, सरल शेखावाटी, वाह भाई वाह, बहुत बढ़िया, शेखावाटी आंसर आया है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो करेक्ट आंसर क्या होगा बेटा? सीखा शेखावाटी क्षेत्र में गीदड़ नृत्य किया जाता है, ठीक है, यहां तक सही आंसर है, बहुत बढ़िया, शाबाश। सीकर चूरू झुंझुनू, वाह भाई वाह। इसके बाद यहां से देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा हुआ है, का, सॉरी कानड़दड़े प्रबंध के रचयिता, प्रबंध के रचयिता है जी, बिल्कुल जल्दी से बताएं, कानड़दे प्रबंध के रचयिता कौन है? चंद्र प्रदाई हो गया, नरपति सॉरी नरपति नाले हो गया, या पदम नाम होगा, या फिर जयानक हो गया। जल्दी से बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। पिंकी क्रिएटिविटी टाइम, बहुत बढ़िया, धुरीना एजुकेशन, वाह भाई वाह, शाबाश। तो ट्वेंटी इसका आंसर क्या होगा जल्दी से बताएं एक बार, शाबाश। पदम नाम, चलिए, या फिर चंद्र प्रदाई, या फिर आपका साथ साथ लिखा हुआ है नरपति नाह या जयानक। जल्दी से इसका आंसर बता दीजिए फटाफट, बहुत बढ़िया। तो अब भी आंसर आया है पदमनाथ, पदमनाभ बिल्कुल सही आंसर है। जिन बच्चों ने ये आंसर दिया है बी, बी जो आंसर दिया है बिल्कुल टकाटक आंसर है बेटा, ठीक है, शाबाश बेटा। चिंता ना करें आप, टाइम लग सकता है लेकिन ऑथेंटिक आंसर्स आपके पास आएंगे, टीम लगी हुई है। अगर कोई भी क्वेश्चन डाउट का होगा तो उसके ऊपर हम सोच समझ के विचार करके फिर उसके बाद में आपको आंसर क्लियर करेंगे, ठीक है। यहां से फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा हुआ रहा है, क्या लिखा हुआ रहा है? निम्नलिखित में से राम स्नेही संप्रदाय की सिंहस्थल शाखा के शाखा के प्रवर्तक संत कौन थे? हरि रामदास थे, या फिर रामदास थे, या फिर संतोष दास थे, या फिर स्वामी रामचरण थे? 82 का आंसर जल्दी से बताएं आप लोग क्या करके आए। बहुत बढ़िया बात है बेटा, आप लोग क्या करके आए एक बार जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी आंसर बताइए। तो यहां पर आंसर होगा इसका, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा बेटा? करेक्ट आंसर होगा इसका राम स्नेही संप्रदाय। क्या? राम स्नेही संप्रदाय के सिंहासन शाखा के प्रवर्तक कौन थे? आंसर आया बेटा यहां से, कुछ बच्चों ने आंसर दिया है डी, कुछ बच्चों ने आंसर दिया है, बहुत बढ़िया बात है, शाबाश। तो करेक्ट आंसर सोनू जाट ने दिया है डी आंसर, ए आंसर, वाह। इसका मतलब हरि राम दास जी थे। क्या थे? हरि राम दास जी थे 82 के अंदर। 82 का आंसर होगा बेटा अपना ए। निम्नलिखित में से राम स्नेही संप्रदाय के सिंहस्थल शाखा के प्रवर्तक कौन थे? तो प्रवर्तक कौन थे? हरि राम दास। क्या? हरि राम दास। धुरीना एजुकेशन ए आंसर बिल्कुल टकाटक आंसर है। इसका आंसर क्या किया है जल्दी से बताएं। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प विवाह की रस्मों से संबंधित नहीं है? मतलब ये सारे के सारे सारे के सारी रस्में दी गई है, आपको ये बताना है इसी कौन सी ऐसी रस्म है जो वैवाहिक नहीं है, विवाह से संबंधित नहीं है, मतलब नॉट रिलेटेड टू मैरिज। आपको ये बताना है कौन सा ऐसा रस्म है, रीति रिवाज है। तो यहां से अपने पास आया बंदोली, फिर होता है समेला। भाई साहब क्या है समेला? कर, कर्णवेथ या कंकण बंधन या बंदोली। जल्दी से 83 का आंसर दीजिए बेटा 83 का आंसर दीजिए बेटा, शाबाश। जल्दी से आंसर दीजिए इसका 83 का आंसर क्या होगा? चलो जी, बहुत बढ़िया बात है, यहाँ से एकदम मस्त जवाब आने लगे हैं, शाबाश शाबाश, बहुत बढ़िया। एक बार जल्दी से क्लास को जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी शेयर कर दीजिए, मैं भी शेयर कर देता हूं ताकि सभी बच्चों के पास पहुंच जाए पेपर और सभी आ जाए। बिल्कुल बहुत बढ़िया, शाबाश बेटा। चलिए तो यहां पर देखिए निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प विवाह की बिल्कुल सही है? कर्णवेथ। कर्णवेथ एक ऐसी रस्म है जो विवाह से संबंधित नहीं है। क्या विवाह से संबंधित नहीं है? इसके बाद यहां से 84 क्वेश्चन नंबर 84 में लिखा हुआ आया है, संकट काल में कौन सा किला मेवाड़ के राज परिवार का आश्रय स्थल रहा था? मतलब कौन सा ऐसा किला था जो मेवाड़ राज्य का आश्रय स्थल बना था? जब भी कोई दुश्मन वहां पर अगर आक्रमण किया करता था, अटैक किया करता था, तो वहां पर कौन सा किला था जो उनको आश्रय प्रदान किया करता था? अचलगढ़, बसंती दुर्ग और मचान दुर्ग और कुंभलगढ़। जी बिल्कुल, तो करेक्ट आंसर क्या हुआ यहाँ पर? कुंभलगढ़ हुआ, जहां पर महाराणा प्रताप का जन्म हुआ था, कटारगढ़ में। वाह भाई वाह, शाबाश। तो यहाँ पर तीन नंबर का आंसर बिल्कुल सही है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहां से, निम्नलिखित में से राजस्थान की किस चित्रकला शैली पर सर्वाधिक सर्वाधिक मुगल प्रभाव दृष्टिगोचर होता है? इसका मतलब क्या हुआ कि निम्नलिखित में से राजस्थान के किस चित्रकला शैली पर, जयपुर चित्रकला शैली, मेवाड़ चित्रकला शैली, बूंदी चित्रकला शैली या मारवाड़ चित्रकला शैली? तो कहा मुगल प्रभाव का, यानी कि मुगल यहां पर आए थे, को ऐसी कौन सी चित्र शैली है जहां पर मुगलों का प्रभाव देखने को मिलता है? तो कहां पर देखने को मिलता है एक बार जल्दी से बताएं। जयपुर, बिल्कुल बिल्कुल जयपुर ही आंसर होगा। क्यों? क्योंकि भाई साहब मुगल ने यहाँ पर शादी ब्याह रचा लिए थे, तो शादी ब्याह के अंदर जो चित्र बनाए गए थे फलाना परिवार के द्वारा आपका हार्दिक अभिनंदन किया जाता है, तो उन्होंने अपने हिसाब से बनवा लिया। वाह भाई वाह, जयपुर आमेर आंसर, सरल सिंगल राज, सोनू संजू पोटर, बहुत बढ़िया। तो जयपुर शैली एकदम सही आंसर है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपके पास सीधा ये चोकला नस्ल क्या है? तो भेड़, इसका तो सबको ही पता होगा। स्पीड प्लीज बेटा, स्पीड तो कहां से होगी है ना। तो यहां से देखिए बेटा, पेपर एनालिसिस से गलती से कोई आंसर गलत हो जाएगा तो मामला गड़बड़ हो जाएगा, इसलिए थोड़ा सा आराम से चलने दीजिए इस वाले मामले को, इसमें बहादुरी का काम ना करवा, ये अंग्रेजी नहीं है, स्पीड बढ़ा ले अपन, ठीक है। वाह भाई वाह। तो चौकला नस्ल क्या है? चौकला नस्ल किसकी है? भेड़ की नस्ल है चौकला नस्ल। इसके बाद यहां से देखिए 2011 की जनगणना राजस्थान में न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? 2000 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान में न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? तो जल्दी से बताएं।
चलो जी, जैसलमेर है या फिर बाड़मेर है? बिल्कुल सही जवाब दिया है सोनू जाट। ए आंसर करौली गलत आंसर है। ए आंसर जिसने करौली दिया है उसका आंसर गलत हो गया। राजसमंद दिया है उसका आंसर गलत हो गया। फिर बाड़मेर दिया है उसका आंसर भी गलत हो गया। जैसलमेर जिन्होंने आंसर दिया है उनका आंसर कतई करेक्ट आंसर है, तो जैसलमेर बिल्कुल सही आंसर होगा। चौथ माता किस जनजाति की आराध्य देवी है? चौथ माता किस जनजाति की आराध्य देवी है? डामोर, गरासिया, कंजर या यहां पर बेटा सांसी, सांसी नहीं है बेटा, कंजर जनजाति है। बिल्कुल सही बात है, बी आंसर एकदम मस्त। चौथ माता किस जनजाति की आराध्य देवी है? तो कंजर जनजाति की आराध्य देवी है। इसके बाद यहां से देखिए दिलवाड़ा, दिलवाड़ा का जैन मंदिर बहुत प्रसिद्ध है बेटा। कहां पर है? आबू में है। कहां पर है? आबू पर्वत पे है। ये बात समझ में आ गई होगी। दिलवाड़ा के जैन मंदिर कहां पर स्थित है? ये मंदिर है बेटा आपके आबू पर्वत के ऊपर, ठीक है। ए आंसर सही है यहाँ पर, है ना। यहाँ पर ये गलत, मतलब आबू पर्वत मतलब समझ गए क्या? सिरोही। कहां पर है बेटा? सिरोही है। इसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहां से लिखा हुआ आ रहा है, क्या लिखा हुआ है ध्यान दें यहाँ पर। राजस्थान के अरावली पर्वतों की निम्नलिखित चोटियों को उनकी ऊंचाई के आधार पर आरोही, आरोही यानी बढ़ते हुए क्रम में ना, बढ़ते हुए क्रम में बताए कौन से व्यवस्थित कीजिए। देखो कई सारी चोटियां हैं, तारागढ़ हो गया, अचलगढ़ हो गया, कमलनाथ हो गया, रघुनाथगढ़ हो गया। इनको इनके हाइट के अकॉर्डिंग आरोही क्रम में अगर हम जमाएं तो सबसे पहले इनमें से सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो ध्यान रखें सबसे ऊंची चोटी यहाँ पर तारागढ़। सबसे ऊंची चोटी कौन सी हो गई बेटा? तारागढ़ हो गई। और इसके बाद में जस्ट कौन सी आती है? तारागढ़ के बाद आती है बेटा तारागढ़। तारागढ़ के बाद आती है आपकी कमलनाथ। क्या आती है? कमलनाथ। और फिर आती है आपकी रघुनाथगढ़। और फिर आता है आपका अचलगढ़। क्या आता है? अचलगढ़। इसका मतलब क्लियर क्यों नहीं दिख रहा बेटा? क्लियर थोड़ा सा कोशिश करें क्योंकि ये डायरेक्ट ही प्रिंट टाइप तो होने का समय मिला नहीं है। तो यहां से देखिए तारागढ़ पहला है, कमलनाथ दूसरा है, और यहां से रघुनाथगढ़ तीसरा है, और यहां पर अचलगढ़ बेटा यहाँ पर फिर क्या है? तीसरा है, चौथा है लास्ट में। तो यहां पर करेक्ट ऑप्शन क्या होगा अपना? बी। मीनाक्षी स्वामी, सोनू जाट, वाह भाई वाह, बहुत बढ़िया। तो बी आंसर यहां पर बिल्कुल सही है। इसके बाद यहां पर देखिए राजस्थान के किस जिले से कर, ये तो ये जिसको नहीं आया ना और जो इसको गलत कर आया ना तो भाई साहब मामला गड़बड़ हो जाएगा, क्योंकि ये तो राजस्थान की ज्योग्राफी से क्वेश्चन उठा हुआ है और हर एग्जामिनर, हर एग्जामिनर में, हर एग्जाम में बेटा ये क्वेश्चन पूछता है, हर एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जाता है, चाहे कोई सा भी एग्जाम हो, लगभग लगभग आता है। तो नीचे ही नीचे दक्षिणी क्षेत्र बांसवाड़ा बोरकुंड, कुछ याद आया? बांसवाड़ा और बोरकुंड कुछ याद आया बेटा? और यहाँ पर साउथ वाले डिपार्टमेंट में बांसवाड़ा में बोरकुंड। तो बांसवाड़ा के राजस्थान के किस जिले से कर्क रेखा गुजरती है? कर्क रेखा गुजरती है बांसवाड़ा से, बहुत बढ़िया।
मेजा बांध किस नदी पर स्थित है? मेजा बांध चंबल नदी पर है, कोठारी नदी पर है, लूनी नदी पर है या फिर बनास नदी है? मेजा बांध जल्दी से बता दीजिए और इसके डिस्ट्रिक्ट का नाम बता देना, क्योंकि अब बार क्वेश्चन आ सकता है कि मेजा बांध कहां पर स्थित है। यहां पर आया मेजा बांध किस नदी पर स्थित है, तो जल्दी से एक बार इसका आंसर दे दीजिए फटाफट फटाफट। चलो जी बहुत बढ़िया, भीलवाड़ा में स्थित है, कोठारी नदी पर है। हाँ तो इनके आसपास की चीजें पढ़ की जानी है, क्योंकि ये तो आएगा नहीं पेपर में अब की बार, लेकिन बेटा इससे रिलेटेड चीजें जरूर आपको देखने को मिल सकती है। तो मेजा बांध कोठारी नदी पर है और है कहां पर बेटा? ये भीलवाड़ा। क्या भीलवाड़ा? और त्रिवेणी संगम भी भीलवाड़ा में पड़ता है। क्या त्रिवेणी संगम कौन सा? बिल्कुल समझ गए हो, त्रिवेणी वाला। तो यहां से फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहां से आता है और एक आपका किसमें है? त्रिवेणी संगम याद रखना है, डूंगरपुर वाला। बहुत बढ़िया बात है बेटा, शाबाश। इसके बाद यहां से देखिए, यहां पर देखिए प्रकृति में, प्रकृति में व्यक्तित्व का व्यवहार बेटा ये सोशियोलॉजी साइकोलॉजी की जब इनको देखेंगे, इनके सर आएंगे जब बताएंगे, ठीक है। लो भाई यहां से सुमेलित कीजिए, उनको अभी आंसर बेटा सर आते हैं, पहले की बनाते हैं फिर आपको जरूर उनका आंसर देंगे, घबराने की कोई बात नहीं है। अब यहां पर बताइए, सुमेलित कीजिए, राजपुताना मध्य भारत 1910, राजस्थान सेवा संघ 1920, मारवाड़ सेवा संघ 1919 और आचार सुधारिणी सभा 1928। तो ये गलत गलत दिया हुआ है, ए बी सी डी और ये 1 2 3 4, आपको इनसे मैच करवाना है कि कौन सा आंसर सही बैठेगा, कौन सा आंसर। तो देखो राजपुताना जो मध्य है ये बेटा आपका राजपुताना सभा उन्नीस सौ, रुक जाओ रे, राजसभा ना, जल्दी से आंसर कीजिए इसका, सी आंसर 14 में ए, 74 का देना है बेटा, 74 का। तो 74 में यहां पर चले बेटा, तो 70 मतलब राजपुताना 1918 में जाएगा, राजपुताना 1918 में जाएगा और बी वाला जो सॉफ्टवेयर है वो 3 पे आएगा, मतलब 1919 में। राजस्थान सेवा संघ 1919 में जाएगा। इसके बाद सी वाला नंबर 2 पे जाएगा, यानी 1920 पे जाएगा। मारवाड़ सेवा संघ 1920 में बना भाई साहब। इसके बाद यहां से देखिए आचार सुधारिणी सभा 1910 के ऊपर जाता है, कहां पर जा रहा है? 1910 पर, पक्का निकालनी था बिल्कुल, 1918, 1919, 1920। तो यहां पर बताइए 1918 और यहां पर एक बच्चे ने जवाब दिया है 1919, मतलब 4 और 3, और इसके बाद दिया है उन्नीस सौ, उन्नीस सौ बीस यानी कि ये, और फिर 1910 यानी कि ये। तो इसका मतलब 1 2 3 4, बिल्कुल सही बात है, ए ऑप्शन। इस भाई ने साइकोलॉजी क्वेश्चन दिखाओ तो सही, अरे क्वेश्चन दिखाएंगे क्या, उनके सोल्यूशन कराएंगे अभी, आप घबराते काहे को, लेकिन पहले इस वाले को करा लेते जब तक उनके आंसर्स निकालने की टीम, उसके बाद कराऊंगा, ठीक है बेटा, क्योंकि पेपर सोल्यूशन का काम है, गलत नहीं होना चाहिए, चाहे इसे थोड़ा सा टाइम लग जाए। ए वाला पक्का बिल्कुल सही है, ए आंसर इसमें सही आंसर है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यहाँ पर मत्स्य संघ में कुल कितने रियासत थी? क्या सात थी या चार थी या आठ थी या दो थी? तो भाई साहब मत्स्य, अलवर वाला डिपार्टमेंट आ गया यहाँ पर। मत्स्य संघ में कुल कितने रियासतें थी? तो इसका बिल्कुल सही आंसर है सात, गलत आंसर। जिन्होंने सात किया है उनका मामला गलत है बेटा। अरे भाई गलत है, आठ वाला गलत है, तीन वाला गलत है। तो मत्स्य संघ में कितनी रियासतें थी? मत्स्य संघ में चार रियासतें थी। रियासतों के नाम ध्यान कर लेना, अगली बार क्वेश्चन आ सकता है। आबू में जैन मंदिर विमल वसी के निर्माणकर्ता कौन थे? तेजपाल जी, विमल शाह जी, धरनाग शाह या वस्तुपाल? तो विमल पान मसाला जिसके केसर केसर में है, बिल्का काई का, बिल्कुल समझ गए आप, ठीक है। तो यहां पर आ गया बेटा जिसके दाने दाने में है केसर का स्वाद, और यहां पर आंसर आएगा विमल शाह। देखो विमल, विमल क्या होता है? विमल शाह जैनियों के नाम होते हैं, और जैनियों के मंदिर कहाँ है? माउंट आबू के अंदर फेमस है, है ना। तो माउंट आबू का जैन मंदिर, वाह भाई वाह। तो यहां पर विमल आंसर हो गया, यानी बी आंसर बिल्कुल सही है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहां पर क्रांति से, निम्नलिखित में से अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति में कौन से युद्ध में जोधपुर का पॉलिटिकल एजेंट मैकमेशन मारा गया था? कौन सा युद्ध? कोठारिया का युद्ध था क्या? ना भी ना, है ना। नसीराबाद, नसीराबाद की छावनी के अंदर अठारह सौ सत्तावन की क्रांति करोगे। नीमच का युद्ध, नीमच एमपी ना बेटा। चेलवासा का युद्ध, बिल्कुल सत्य वचन सरल। लक्ष्मण बहुत बढ़िया, प्रताप, प्रतापगढ़ से शानदार आंसर आया बेटा, वाह भाई वाह, उम्दा प्रदर्शन, बेहतरीन, शाबाश, बिल्कुल बिल्कुल। तो करेक्ट आंसर हो गया इसका चेलवासा का युद्ध। कौन सा वासा बेटा? चेलवासा का युद्ध एकदम सही आंसर है। फिर इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यहां पर आता है आप लोगों के लिए, सीधा बाईपास सर्जरी होती हुई आमेर नगर बसाया था, अजमेर, सॉरी अजमेर नगर बसाया था। और आमेर किसने बसाया था ये मैं पूछ रहा हूं तुमसे, बता दो। अजमेर नगर गोविंद राज ने, अजय राज ने, अर्णो राज ने और पृथ्वीराज चौहान ने। पृथ्वीराज चौहान ने बसाया था क्या? ना जी ना, पृथ्वीराज चौहान तो अलग थे। तो यहां पर अजय राज आंसर आया है और कुछ बच्चों का आंसर अर्णो राज भी आया है। तो जल्दी से बताए बेटा, क्या दोनों में से कौन सा आंसर होगा? चलिए अर्णोराज या फिर अजय राज। तो सही जो आंसर होगा अपना, वो सही आंसर होगा बेटा यहां से अजय राज, बिल्कुल सत्य वचन, सही आंसर अजय राज एकदम सही। अरे चल का ही नहीं रहा, बहुत बढ़िया बात है। अजय राज पक्का आंसर है, अजय राज बिल्कुल सही है। तो यहां से अपनी तरफ से भी अजमेर बसाया था अजय राज ने, और आमेर जयपुर किसने बसाया था बताओ जल्दी से, जयपुर किसने बसाया था? फटाफट फटाफट आंसर दे देना बेटा, बहुत बढ़िया बात है। फिर यहां पर देखिए, है ना, थोड़ा शांति ले लो बेटा ना।
परिवर्तित सॉरी परिवर्तित क्षेत्र विकास उपागम किस वर्ष में प्रारंभ किया गया था? 1974 से 1975 या 1969 टू 70 और यहाँ से 1971 से 1972 और 1978 से 1979। भट्टाचार्य दीक्षा मेहता का आंसर आया बेटा, बहुत बढ़िया, वाह भाई वाह, शाबाश। जल्दी से जल्दी से, बाकी सभी के अगर आंसर नहीं आ, मुझे वीडियो अगर कोई देख रहा है और उसके जवाब मेरे तक नहीं पहुंच पा रहे हैं, इसका मतलब उन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना, फिर आपके मैसेज मेरे तक आ जाएंगे। तो यहां से करेक्ट आंसर हो गया बेटा, बिल्कुल बिल्कुल 74 आपका आंसर, जिन्होंने 1974 से 75 दिया है बेटा। कुछ बच्चों का आंसर यह है, मेरे ख्याल से तो ये गलत है, है ना, मेरे ख्याल से 74 से ये वाला गलत है, ठीक है बेटा, करेक्ट हो गई बात। और जिन्होंने 69 वाला आंसर भी देखने को मिला है, ये भी मेरे ख्याल से गलत होगा, जी बिल्कुल, शाबाश बेटा। 1971 से 1972 गलत होगा। और यहां से बेटा ये आंसर जो सर्च पे मिला है वो आंसर ये है बेटा। देखो यहाँ पर ऐसा नहीं कि सब कुछ ऑथेंटिक की आ गई, हालांकि ऑथेंटिक की है 99%, ठीक है, क्योंकि जहां पर जो अपडेट मिल रहा है वो चीज आपके पास होगा। तो यहाँ पर जो सर्च के अंदर जो आंसर मिला है वो मुझे पता है कि आपके मन में ये अटका हुआ है या फिर ये अटका हुआ है, लेकिन यहाँ पर आंसर क्या होगा 1978 टू 79, बिल्कुल यहाँ पर ये आंसर देखने को मिला है। तो आप एक बार इस क्वेश्चन को और अच्छे तरीके से रिसर्च कर ले तो ज्यादा बढ़िया रहेगा, ठीक है बच्चे, वाह भाई वाह। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आता है, और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है देखो यहाँ पर, प्राक हड़प्पा युगीन संस्कृति में प्राप्त हुई है, प्राक हड़प्पा युगीन संस्कृति में क्या प्राप्त हुआ है? तो यहां से देख लीजिए एक बार जल्दी से, आहड़ सभ्यता प्राप्त हुई है या फिर आहड़ सभ्यता के साथ साथ कालीबंगा सभ्यता प्राप्त हुआ है, जल्दी से बताइए इसमें से, इसमें क्वेश्चन नंबर कौन सा, 69 कालीबंगा होगा। चलो ठीक है, अभी इसको देख के बताते हैं। हाँ, इसके बाद यहां से 69 71, चलिए यहां पर देखिए ये क्या कह रहा है। अभी बेटा जो बचे हुए क्वेश्चन है उनके ऊपर जैसे ही रिसर्च होती है आपको बता दिया जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा युद्ध महाराणा सांगा और बाबर के मध्य लड़ा गया था? खानवा का युद्ध, पानीपत का युद्ध, चंदेरी का युद्ध, तराइन का युद्ध। खानवा का युद्ध लड़ा गया था महाराणा सांगा के बीच और साथ ही साथ बाबर के बीच। अब 1526 में यह युद्ध लड़ा गया था। खानवा का युद्ध कब लड़ा गया था बेटा? इसका टाइम पीरियड भी बता दिया करो। 1527 में लड़ा गया था बेटा या 26? पंद्रह, ओ हो हो हो, पंद्रह सौ सत्ताईस, पंद्रह सौ सत्ताईस या 26, फटाफट बताए जल्दी।
लड़ा गया था, सॉरी, जो पानीपत का युद्ध लड़ा गया था वो था 1526 में, और खानवा का खानवा का युद्ध 1527 में, ठीक है, यहाँ अलग से लिख देता हूँ 1527 और साथ ही साथ चंदेरी का युद्ध और घाघरा का युद्ध, याद रख लेना अच्छे तरीके से इनका, बढ़िया तरीके से, शाबाश। तो इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे लिखा हुआ है, राष्ट्रीय कृषि विकास योजना वर्ष में आरंभ की गई थी। राष्ट्रीय कृषि विकास योजना कब आरंभ की गई थी, जल्दी से बताएँ। शाबाश अनु, मेरा दिया है ये पेपर सर, शानदार हुआ है, बहुत बढ़िया अनु जी, शानदार हुआ है, बहुत बढ़िया बात है। तो बताइए अनु गौर जी इसका आंसर क्या है? 2005 आंसर आया है भाई, है ना, 2005 आंसर आया है, देखते हैं। चलो जी 2005, वाह भाई वाह, 2007, ठीक है, और 2011 ये भी बढ़िया है, और 2001 ये भी बढ़िया है। तो यहां से बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? बी, बिल्कुल सही आंसर है बी आपका। 2007 में राष्ट्रीय कृषि विकास योजना प्रारंभ की गई थी 2007 में, शाबाश, वाह भाई वाह। राजस्थान के निम्नलिखित में से कौन से जिलों में उष्णकटिबंधीय शुष्क पहाड़ी वन पाए जाते हैं? ध्यान से देखना इस क्वेश्चन को, थोड़ा उल्टा सुल्टा घुमा देगा यहाँ पर, है ना। क्या कहा गया है कि राजस्थान के निम्नलिखित में से कौन से जिलों में उष्णकटिबंधीय वन नहीं, उष्णकटिबंधीय शुष्क और पतझड़ी वन पाए जाते हैं। शुष्क और पतझड़ी वन पाए जाते हैं उदयपुर, बांसवाड़ा, कोटा में, बीकानेर, नागौर, चूरू में, सीकर, झुंझुनू, जालोर में और जैसलमेर, बाड़मेर, पाली में। तो जल्दी से बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? उष्णकटिबंधीय शुष्क पतझड़ी वन कहां पर पाए जाते हैं? ए आंसर आ रहा है, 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 सभी का ए आंसर आ रहा है भाई का, सभी का ए आंसर आ रहा है। ए को लॉक कर दो, बिल्कुल सही बात है, उदयपुर, बांसवाड़ा, कोटा, बिल्कुल सही जवाब, शाबाश, बहुत बढ़िया, यही है साहब। चलिए बेटा बहुत बढ़िया, उम्दा प्रदर्शन, ए आंसर मान लीजिए, ए आंसर इसका, ठीक है, शाबाश। इतने सारे लोग कह रहे हैं भाई साहब, ये डी वाले भी आगे, मोना बिश्नोई जी बेटा इसको फटाफट से एक बार चेक करके बताए सर इसका करेक्ट आंसर क्या होगा और क्या नहीं होगा। शुष्क पतझड़ी वन चाहिए, चलिए छोड़िए इसको बाद में देख लेंगे, आप ये बताएं।
शुष्क पतझड़ी। हाँ जी बिल्कुल, कोई बात नहीं है बेटा, देखो वहां से आप आंसर कर सकते हो, पर यहाँ से और लाइव में ये हमेशा के लिए वीडियोस रहते हैं तो गलत पिक नहीं कर सकते जब तक बाल बाल राजी नहीं होता। इसका बताओ, राजस्थान के मुख्यमंत्रियों में, सर्च कीजिए सर फटाफट इसको, राजस्थान के निम्नलिखित मुख्य सचिवों में से किसने अपने कार्यकाल के दौरान अधिकतम संख्या में मुख्यमंत्रियों के साथ काम किया था? एस एल खुराना, बिल्कुल सही बात, एस एल खुराना, या फिर कौन सा आंसर होगा एक बार जल्दी से बताए बेटा फटाफट तरीके। चलो जी बेटा, तो देखिए राजस्थान के निम्नलिखित मुख्य सचिवों में से किसने अपने कार्यकाल के दौरान अधिकतम संख्या में मुख्यमंत्रियों के साथ काम किया? माथुर साहब, बी वी बी एल माथुर, बिल्कुल डी आंसर दिया है पब्लिक ने, सही बात है, यहाँ से करेक्ट आंसर यही होगा बेटा, शाबाश। आगे चलिए साहब ये हो गया बेटा, ये रिपीटेड हो रहा है, थोड़ा सा रुके। फिफ्टी सेवन, सिक्सटी, एट्टी फाइव, अब आ गया सेवेंटी फोर। बेट देख लेते हैं बेटा एक बार। बेटा थोड़ा सा रुके क्योंकि पीडीएफ अजीब गरीब स्टाइल से बन के आई थी अपने पास, बच्चे ने भेजी थी किसी ने। तो यहाँ से तो स्टार्ट ही हो गया। चलो जी 88 हो गया, 89 हो गया, यहाँ से 90 हो गया, 91 हो गया। इसके बाद यहाँ से देखिए 84 वाला सिस्टम हो गया। इसके बाद करवा चौथ मनाई जाती है, मन गई, क्वेश्चन ही पूरे हो गए अपने, बच रहे भाई बच रहे। तो आपके पास तो है ना ये पीडीएफ, तो आपको तो पता रहता है ना।
चलिए साहब, इसका करेक्ट आंसर बताए भाई। ना बेटा, थोड़ा सा पीडीएफ किसी बच्चे ने भेजा होगा तो उसमें थोड़ा सा व्यवधान था, कोई बात नहीं है। अब क्वेश्चन आपके साथ में है, कोई बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा और क्या नहीं होगा, जल्दी से बताए। एक नंबर नहीं है बेटा, अलग अलग से क्वेश्चन आते हैं, अलग अलग से अलग अलग टाइप के क्वेश्चन आएंगे। यहां से देखिए तो यहां पर यह क्वेश्चन क्या कह रहा है, ये कह रहा है यहां से 8 सितंबर 2022 को किस देश के प्रधानमंत्री ने राजस्थान के अजमेर शहर में स्थित दरगाह की जियारत की थी। यहां से देखिए जियारत की थी, तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा जल्दी से बताएं, जल्दी से बताएं भाई इसका राइट आंसर क्या होगा। चलो जी चलो, 8 सितंबर, बिल्कुल 8 सितंबर 2022 को किस देश के प्रधानमंत्री ने, चलिए इंडोनेशिया ना जी ना, इंडोनेशिया तो आपका गलत हो गया, मलेशिया आपका गलत हो गया, अफगानिस्तान आपका गलत हो गया, बांग्लादेश के प्रधानमंत्री, सी आंसर बिल्कुल चाहिए, सही है लक्ष्मण जी, एकदम टकाटक आंसर है। इसके बाद यहां से देखिए राजस्थान के किन शहरों में दिव्यांग खिलाड़ियों के लिए पैरा खेल अकादमी बनेगी। मतलब राजस्थान में जो आपके दिव्यांग खिलाड़ी होते हैं, जो हैंडीकेप होते हैं, उनके लिए उनके लिए आ, उनके लिए पैरा खेल में स्पोर्ट्स अकादमी कहां पर बनने जा रही है? जोधपुर जयपुर में, अजमेर भीलवाड़ा में, कोटा उदयपुर में या बीकानेर अजमेर में। 24 का जल्दी से आंसर दे दो रे छोरो, फटाफट आंसर दे दो। राजस्थान के किन शहरों में, तो किन शहरों में बेटा यहां पर आंसर होगा जल्दी बताएं एक बार फटाफट फटाफट, शानदार। चलिए जोधपुर और जयपुर, सुमन जयपुर एंड जोधपुर, तो जयपुर और जोधपुर, जोधपुर जयपुर एक ही तो बात है, कैसे बोल लो उल्टे सुलटे। तो ए आंसर बिल्कुल इसका क्या हो गया अपना सही आंसर हो गया, ठीक है। इसके बाद हम बात कर रहे हैं यहां से आगे, एक मिनट रुको, ये हो गया बेटा जोधपुर और जयपुर। इसके बाद बिगड़ जाता है क्या लगने के बाद। चलो जी चलो, निम्नलिखित खेलों खेलों में से कौन सा राजीव गांधी ग्रामीण ओलंपिक खेलों 2022 में सम्मिलित नहीं है? इसमें बताइए, वॉलीबॉल है, खो खो है, हॉकी है, फुटबॉल है, कौन से में से शामिल नहीं है? एक बार जल्दी से बताएं। शाबाश, चलो जी चलो, तो यहां से आपको सही आंसर बताना है कि करेक्ट आंसर क्या होगा। तो बेटा वॉलीबॉल होगा, मतलब राजीव गांधी ग्रामीण खेलों में कौन शामिल नहीं है, जल्दी बताएं। बहुत बढ़िया, वॉलीबॉल गलत आंसर है, खो खो गलत आंसर है। अरे फीफा वर्ल्ड कप होगा क्या फुटबॉल का? सॉरी ये तो है, ये भी है, ये भी है। करेक्ट आंसर होगा फुटबॉल, जो नहीं है, जो नहीं है पूछा है यानी फुटबॉल नहीं है। हॉकी नहीं भाई, फुटबॉल आंसर होगा ये, हॉकी को लॉक कर दो।
फिर अभी जो अपडेट मिला है वो सही आंसर फुटबॉल की तरफ है, बाकी देखते हैं। फिर यहां से देखिए ये लिखा हुआ है ये क्वेश्चन, माह अगस्त 2022 में किसे राजस्थान का मुख्य निर्वाचन आयुक्त नियुक्त किया गया है? श्री डीबी गुप्ता, श्री मधुकर और श्रीमती उषा जी और बी एल आर ए। जल्दी से बताएं इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। ठीक है बेटा, तो करेक्ट आंसर मधुकर, मधुकर नहीं बेटा, उषा जी है, उषा जी बिल्कुल B answer, Madhukar B answer, Madhukar Madhukar, सभी के आंसर मधुकर आ रहे हैं भाई साहब, बी आंसर, बी आंसर। चलिए आ जाओ देखते हैं। तो यहां पर देखिए उषा जी, सबसे पहले उषा जी क्या है, वर्तमान में सचिव की पोस्ट पे है। किस पे है? सचिव की पोस्ट पे है। और यहां पर माह अगस्त 2022 में राजस्थान का मुख्य निर्वाचन आयुक्त नियुक्त किया गया है। पूछ सचिव नहीं रहा है, पूछ, ये तो अभी अभी बने ही है उषा जी, तो ध्यान रखना अभी अभी सचिव बने ही है। ठीक है, जहां पंकज मित्तल जी थे उनकी जगह पर उषा शर्मा जी बने हैं। अब इसका करेक्ट आंसर क्या होगा आयुक्त नियुक्त का? सर बी है, नहीं सर बी है, बिल्कुल सही है यहां से। तो ये निर्वाचन आयुक्त है आपका मधुकर जी, बिल्कुल सही आंसर। और सचिव अगर पूछे तो श्रीमती उषा शर्मा जी। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं यहां से। वर्ष 2022 के लिए निम्नलिखित में से राजस्थान के किन शिक्षकों को राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार प्रदान किया गया था? वर्ष 2000 वर्ष 2022 के लिए निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से राजस्थान के किन शिक्षकों को राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार प्रदान किया गया था? बताए बेटा बताए। चलो, सुगन सिंह रावत तथा मंगला चौधरी, रविंद्र कुमार तथा आशा कुमारी, दुर्गा राम मुवाल तथा सुनीता गुलाटी। जल्दी से आंसर, बिल्कुल सही आंसर है, करेक्ट आंसर है जी बिल्कुल। सेकंड पेपर में आएंगे योगेंद्र सर, बहुत बढ़िया। तो दुर्गा राम, दुर्गा राम जी और सुनीता जी यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा, जो जिनको पुरस्कार मिला था राष्ट्रीय शिक्षक दिवस पे। ठीक है भाई।
जी बिल्कुल फुटबॉल ही बताया है, आप नहीं घबराएं, चिंता नहीं करें, ठीक हो जाएगा। इसके बाद यहां से देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है अपने पास सीधा यहां पर, और ये क्वेश्चन क्या कह रहा है ये देखिए, मानवाधिकार आयोग। चलो जी इसका राइट आंसर देखते हैं। इसका करेक्ट आंसर बताए क्या होगा? हॉकी ही पता था सर, हॉकी ही पता था बेटा, फुटबॉल होना चाहिए देखो उसका आंसर, बाकी देख लेंगे क्या है क्या नहीं है, बाकी होना चाहिए। राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग के निम्नांकित सदस्यों में से कौन सबसे कम कार्यकाल अवधि के लिए पद पर रहे हैं? जस्टिस अमर सिंह गोदारा जी या नमो नारायण मीणा, आर के, ये नमो नारायण मीणा जी रहे हैं क्या? ये तो अपने जुगाड़ के, आर के आकोदिया या बी एल जोशी। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? नमो नारायण मीणा जी, वाह भाई वाह, गोदारा जी वाह भाई वाह, और सुमन आगे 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 आगे, सही आंसर, बिल्कुल सही आंसर है जस्टिस अमर सिंह गोदारा। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा बेटा? जस्टिस अमर सिंह गोदारा जी इसका राइट आंसर है, ठीक है। इसके बाद इसका करेक्ट आंसर बताओ। चलो जी बेटा, इसके बाद इसका देखिए, भारत के संविधान क्या लिखा हुआ है सर आपने आंसर गलत बता दिया है भाई साहब। 82 का क्वेश्चन क्या था, एक बार जल्दी से क्वेश्चन बताओ, आंसर क्या होता है दोबारा देख लेंगे, ऐसा कुछ नहीं है। भारत के संविधान के निम्नांकित में से कौन से अनुच्छेद के तहत राजस्थान का महाधिवक्ता राजस्थान विधानसभा की कार्यवाही में भाग ले सकता है? जल्दी बताओ बेटा। सर पहले का क्या बताया? पहले का कहाँ बताया बेटा, इससे पहले वाले को हमने छोड़ा है 19 को, पहले हम ये करेंगे उसका थोड़ा सा डाउट में। 178 अनुच्छेद बताया जा रहा है पब्लिक के द्वारा वहां पे, 178 या 177। सबसे लंबा कार्यकाल अमर सिंह गोदारा का था, बिल्कुल वही तो किया है बेटा अमर सिंह गोदारा, शाबाश। तो यहां पर करेक्ट आंसर होगा इसका वन डबल सेवन, क्या होगा? वन डबल सेवन आंसर होगा, 177 करेक्ट जो ऑप्शन होगा 177 आर्टिकल होगा। इसके बाद यहां से देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी राजस्थान विधानसभा में कटौती प्रस्ताव की प्रदाता की शर्त नहीं है? कौन सी शर्त नहीं है? आज ये 177 ही किया है हमने भी।
चलिए बात समझ में आ गई बेटा। अब इसके दो तीन क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन बेटा जो सब्जेक्ट टीचर आ जाएंगे जब ही करा पाएंगे, क्योंकि ये अपनी बस की मेरी बात नहीं रही, ठीक है। दो क्वेश्चन है ये, और जितने क्वेश्चन छूटे हुए हैं उन क्वेश्चन का आपको इवनिंग टाइम पे इसका सोल्यूशन आपको दे दिया जाएगा। बात समझ में आ गई? तो लगभग आपके दस पंद्रह क्वेश्चन और बचे हुए हैं, वो आपको दे दिए जाएंगे। साइकोलॉजी के भी सर आ जाए तो उसके बाद आपको ये प्रोवाइड करवा दिया जाएगा सारा के सारा सोल्यूशन, कोई घबराने की बात नहीं है, ठीक है बच्चे। तो आज के लिए बस इतना ही, दैट्स ऑल फॉर टुडे। और योगेंद्र सर आपका सोल्यूशन करा देंगे शाम वाला पाँच बजे वाला, ठीक है। हाँ जी सर, शाम वाला जो इवनिंग वाला होगा वो योगेंद्र सर करवा देंगे, आज वो कहीं गए हुए थे इसलिए मुझे करवाना पड़ गया, बाकी हम इंग्लिश का ही करवा देंगे, ठीक है। बात समझ में आ गई यहाँ तक ही, बहुत बढ़िया, thank you so much, thank you.